नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का mishra ji technical YouTube channel में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं दिसंबर दो हज़ार बीस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, इसमें दिसंबर दो हज़ार बीस के अभी तक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो आप लोग पूरा वीडियो स्किप मत कीजिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम के सीजन को देखते हुए यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनने के चांसेस हैं। इसकी दोस्तों पी डी एफ और quiz आपको मिल जाएगी एमजेटी ऐप पर, तो आप लोग एमजेटी ऐप इंस्टॉल कर लीजिए गूगल प्ले स्टोर से। तो हम लोग दोस्तों चलिए शुरू करते हैं, पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ जानते हैं वन बाय वन करके क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन है आपके सामने, तमिलनाडु सरकार ने फायर और रेस्क्यू के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया? अभी हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने दोस्तों फायर और रेस्क्यू के लिए ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है थी, टी एच डबल ई, थी नाम का एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है। ये ऐप इसलिए लॉन्च किया गया है दोस्तों, अगर ऐसी कोई आपदा कहीं पर आती है तमिलनाडु में तो वहाँ के लोग जो हैं, जो फंसे हुए लोग हैं, उस एप्लीकेशन के माध्यम से कांटेक्ट कर सकें, जिससे रेस्क्यू टीम भेज करके वहाँ के लोगों को बचाया जा सके। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस युद्ध की याद में स्वर्णिम विजय वर्ष साइक्लोथॉन शुरू किया गया? तो अभी हाल में दोस्तों भारत और पाकिस्तान के बीच में जो उन्नीस सौ इकहत्तर का युद्ध हुआ था, उसी की याद में स्वर्णिम विजय वर्ष साइक्लोथॉन शुरू किया गया है, नाइनटीन सेवेंटी वन इंडिया पाक युद्ध की याद में। इसका नाम रखा गया स्वर्णिम विजय वर्ष साइक्लोथॉन। किसके द्वारा शुरू किया गया? तो भारतीय सेना के कोणार्क कॉर्प्स ने इसको शुरू किया है। कहाँ पर शुरू किया? गुजरात और राजस्थान दोनों राज्यों की आर्मी फॉर्मेशन में इसका शुरू किया गया है, इसकी शुरुआत की गई। ठीक है, ये उन्नीस सौ इकहत्तर किलोमीटर की, अब देखिए उन्नीस सौ इकहत्तर युद्ध के याद में शुरू किया गया, इसी वजह से उन्नीस सौ इकहत्तर किलोमीटर की ये साइक्लोथॉन थी। ओके, चलिए अगला देखते हैं। अगला है, किस देश में भारतीय मूल के सांसद डॉक्टर गौरव शर्मा ने संस्कृत में शपथ लेकर के इतिहास रचा? तो अभी हाल ही में दोस्तों न्यूजीलैंड में भारतीय मूल के एक सांसद हुए हैं डॉक्टर गौरव शर्मा। इन्होंने वहां पर संस्कृत में शपथ लेकर के भारत का नाम गौरवान्वित किया है और भारत का नाम ऊंचा किया है, एक नया इतिहास बनाया है। न्यूजीलैंड में दोस्तों लेबर पार्टी से हैं ये और वहां पर चुनाव जीते हुए हैं, भारतीय मूल के हैं, हैमिल्टन वेस्ट से इन्होंने चुनाव जीता हुआ है। ओके, अभी आपको पता है न्यूजीलैंड में जेसिंडा अर्डर्न ने दोबारा प्रधानमंत्री पद की शपथ ली है। अगला देखते हैं, live action short film category के लिए किस भारतीय फिल्म को ऑस्कर ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए नामित किया गया? दोस्तों live action short film category के लिए सेमलेस को नॉमिनेट किया गया है ऑस्कर के लिए। अभी दो और फिल्मों को ऑलरेडी ऑस्कर के लिए नॉमिनेट किया जा चुका है भारत की तरफ से। कौन कौन? एक है जल्लीकट्टू। जल्लीकट्टू को दोस्तों best international feature film category में नॉमिनेट किया गया है और वहीं नटखट फिल्म जो है इसको बेस्ट शॉर्ट फिल्म कैटेगरी के लिए नॉमिनेट किया जा चुका है। कहाँ पर? Ninety third एकेडमिक अवार्ड के लिए, यानी ऑस्कर अवार्ड के लिए। जो तिरानवेवां एकेडमिक अवार्ड होगा वो फरवरी दो हज़ार इक्कीस में होगा और उसमें पता लगेगा कि किस फिल्म ने किस कैटेगरी में जीता है ऑस्कर। तो फिलहाल ये कैटेगरी का नाम और फिल्म का नाम याद रखिएगा जो हमारे देश के लिए नॉमिनेट की गई है, ठीक है, हमारे देश की तरफ से नॉमिनेट की गई है। सेमलेस के बारे में बात करें तो इसके डायरेक्टर हैं दोस्तों कीथ गोम्स। कौन है? कीथ गोम्स हैं इसके डायरेक्टर। चलिए अगला देखते हैं, I R D A I ने भारतीय एक्सा को किसके साथ विलय की मंजूरी दी है? तो अभी हाल ही में दोस्तों I R D A I यानी insurance regulatory and development authority of India, इसने भारतीय एक्सा को आई सी आई सी आई लोम्बार्ड के साथ विलय को मंजूरी देती है। अब ये दोनों ही कंपनियां विलय हो जाएंगी, ठीक है, एक दूसरे में, भारतीय एक्सा और आई सी आई सी आई लोम्बार्ड। चलिए अगला देखते हैं, अरब खाड़ी देशों का पहला कोयला आधारित पावर प्लांट कहाँ स्थापित किया गया? तो अभी हाल ही में यू ए ई में, यूनाइटेड अरब अमीरात में दोस्तों, वहाँ पर दुबई में पहला कोयला आधारित पावर प्लांट स्थापित किया गया है। इसकी क्षमता है चौबीस सौ मेगावाट की, लागत आने वाली है three point four billion dollar. Okay, ये कोल पावर स्टेशन है और अरब खाड़ी देशों का पहला है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में कहाँ के मुख्यमंत्री ने सूर्यधार झील का लोकार्पण किया? तो सूर्यधार झील का लोकार्पण दोस्तों उत्तराखंड के सी एम त्रिवेंद्र सिंह रावत ने किया है। कहाँ पर? देहरादून के डोईवाला में। ये पाँच सौ पचास मीटर लंबी ये झील है दोस्तों, अट्ठाईस मीटर की इसकी चौड़ाई है, क्षमता है दोस्तों सतहत्तर हज़ार क्यूबिक मीटर की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लोकसभा का नया महासचिव किसे बनाया गया? लोकसभा का नया महासचिव जनरल सेक्रेटरी ये बनाए गए दोस्तों उत्पल कुमार सिंह। कौन? Utpal Kumar Singh, senior I A S officer हैं। ये आए हैं दोस्तों स्नेहलता श्रीवास्तव जी की जगह पर। स्नेहलता श्रीवास्तव इससे पहले थी लोकसभा की महासचिव। ओके, तो एक दिसंबर से अब उत्पल कुमार सिंह जी होंगे लोकसभा के नए महासचिव। हमारे लोकसभा के जो अध्यक्ष हैं ओम बिरला जी, उन्होंने इनको नियुक्त किया है। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड एड्स डे ये दोस्तों मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष एक दिसंबर को। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, सबको पता होता है, लेकिन फिर भी हर बार हर एक एग्जाम में पूछा जाता है वर्ल्ड एड्स डे। तो इसके बारे में आपको याद रखना चाहिए। वर्ल्ड एड्स डे की थीम भी रखी गई थी, इसकी थीम थी दोस्तों ग्लोबल सॉलिडेटरी शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्या थी? Global solidarity shared responsibility. AIDS का फुल फॉर्म भी दोस्तों कभी कभी पूछ लिया जाता है। एड्स का फुल फॉर्म होता है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। अच्छा, एच I we का भी जाने रखिए, एच I we AIDS होता है ना, तो एच I we का भी फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। एच I we का फुल फॉर्म होता है human immuno deficiency virus. Okay, ये दिवस दोस्तों मनाया जाना शुरू हुआ उन्नीस सौ अट्ठासी से। कब से? उन्नीस सौ अट्ठासी से। अच्छा, अब एक दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे मनाया जाता है, साथ ही साथ दोस्तों एक दिसंबर को दो और इंपॉर्टेंट डे मनाए जाते हैं। कौन कौन? एक तो दोस्तों बी एस एफ का स्थापना दिवस मनाया जाता है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का स्थापना दिवस मनाया जाता है इस बार इसका छप्पनवां स्थापना दिवस मनाया गया, इसको भी आपको याद रखना चाहिए। बी एस एफ के बारे में भी आप लोग पढ़ के जाइएगा एग्जाम्स में। इसके डायरेक्टर जनरल हैं राकेश अस्थाना जी और स्थापना इसकी हुई थी एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को। ठीक है, दुनिया की सबसे बड़ी ये बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, बी एस एफ हो गया आपका। इसके बाद दोस्तों एक दिसंबर को ही नागालैंड स्थापना दिवस भी मनाया जाता है। नागालैंड का इस बार अट्ठावनवां स्थापना दिवस मनाया गया। कौन सा? अट्ठावनवां स्थापना दिवस मनाया गया नागालैंड राज्य का, इसे भी आपको ध्यान रखना चाहिए। चलिए अगला देखते हैं, बाफ्टा ब्रेक थ्रू इंडिया का एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो अभी हाल ही में ए आर रहमान को, ए आर रहमान जी को बाफ्टा ब्रेक थ्रू इंडिया का एम्बेसडर चुना गया है। बाफ्टा का मतलब होता है British Academy of Film and Television Arts. तो ए आर रहमान जो कि भारत के प्रसिद्ध सिंगर हैं, इन्होंने दोस्तों दो बार ऑस्कर भी जीता हुआ है, दो बार ग्रैमी अवार्ड भी जीता हुआ है जो संगीत के क्षेत्र का सबसे बड़ा अवार्ड होता है, और एक बार इन्होंने बाफ्टा अवार्ड भी जीता हुआ है। तो इनको बाफ्टा ब्रेक थ्रू इंडिया का एम्बेसडर बनाया गया है। क्लियर? चलिए अगला देखते हैं, हाल ही में कहाँ पर कीर्ति गई दीपम त्यौहार मनाया गया? कीर्ति गई दीपम त्यौहार ये दोस्तों तमिलनाडु का त्यौहार है। तमिलनाडु में ये मनाया गया कीर्ति गई दीपम त्यौहार। बेसिकली दोस्तों इसमें भी दीपक जला करके ही मनाया जाता है, जैसे दीपावली में होता है दीपक जला करके मनाया जाता है, वैसे ही ये भी वहाँ पर मनाया जाता है तमिलनाडु में। ये तमिलनाडु की एक मंदिर में मनाया जाता है, उस मंदिर का नाम है थिरुवन्नमलाई श्री अरुणाचलेश्वर मंदिर। कौन सा? थिरुवन्नमलाई श्री अरुणाचलेश्वर मंदिर, उसी में ये मनाया गया। अगला देखते हैं, हाल ही में कहाँ पर परिवर्तन नामक पंचायत समाचार पत्र प्रकाशित किया गया? परिवर्तन नाम से एक पंचायत समाचार पत्र ये दोस्तों अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर में पब्लिश किया गया है। परिवर्तन नाम से समाचार पत्र जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हैं मनोज सिन्हा जी, उन्होंने इसे पब्लिश किया है। ठीक है। अच्छा दोस्तों, जम्मू कश्मीर में पांच आधिकारिक भाषाएं हैं, तो जम्मू कश्मीर की पांच आधिकारिक भाषाओं में भी इसे पब्लिश किया गया है। अच्छा, पांचों आधिकारिक भाषाएं अभी हाल ही में तो बनी थी पांच, इसकी कौन कौन सी हैं आप लोग को रिवाइज करा दूं। कश्मीरी, उर्दू, डोंगरी, हिंदी और अंग्रेजी, ये पांच ऑफिशियल लैंग्वेज हैं जम्मू कश्मीर की, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला देखते हैं, U S A Q I द्वारा जारी रिपोर्ट में दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन बना? दोस्तों अभी हाल ही में यूनाइटेड नेशंस की ए क्यू आई यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स की एक रैंकिंग जारी हुई है, इसमें दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर है लाहौर। लाहौर दोस्तों पाकिस्तान की सांस्कृतिक राजधानी कही जाती है और ये है दुनिया का सबसे गंदा शहर, सबसे प्रदूषित शहर समझिए। दूसरे स्थान पर है नई दिल्ली जो कि भारत का है, ठीक है, और तीसरे स्थान पर है काठमांडू जो कि नेपाल की राजधानी है। चलिए अगला बात करते हैं, ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स ट्वेंटी ट्वेंटी में आतंकवाद से प्रभावित देशों की लिस्ट में भारत किस स्थान पर है? अभी हाल ही में ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स जारी किया गया, यानी इसमें यह बताया गया कि कौन से देश कितना ज़्यादा आतंकवाद से प्रभावित हैं।
तो इसमें दोस्तों सबसे टॉप पर रहा अफगानिस्तान और इंडिया का पोजीशन रहा आठवां, ठीक है, आठवें स्थान पर रहा भारत। सबसे नंबर वन पर यानी सबसे ज़्यादा आतंकवाद से प्रभावित देश है अफगानिस्तान, सेकंड पर है इराक और थर्ड पर है नाइजीरिया, सातवें स्थान पर है पाकिस्तान। ओके, अगला देखते हैं, उत्तर भारत में बॉन्ड जारी करने वाला पहला नागरिक निकाय कौन बना? उत्तर भारत में बॉन्ड जारी करने वाला तो पहला नागरिक निकाय दोस्तों बन गया है लखनऊ नगर निगम। अभी हाल ही में यू पी के सी एम योगी आदित्यनाथ जी गए हुए थे बॉम्बे में बी एस ई में, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में, वहीं पर इन्होंने लखनऊ नगर निगम का बॉन्ड जारी किया है। कितने का? दो सौ करोड़ का इन्होंने बॉन्ड जारी किया है। तो ये भारत में नागरिक निकाय द्वारा, किसी नागरिक निकाय द्वारा नगर पालिका बॉन्ड जारी करने वाला दोस्तों पहला बन गया है उत्तर भारत का लखनऊ नगर निगम। क्लियर है। अगला देखते हैं, भारत का पहला विश्व स्तरीय प्रीमियम ग्रेड पेट्रोल ऑक्टेन हंड्रेड किसने लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है आई ओ सी एल ने, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड ने। इसने लॉन्च किया है एक्स पी हंड्रेड नाम से, एक्स पी हंड्रेड नाम से एक विश्व स्तरीय वर्ल्ड लेवल का प्रीमियम ग्रेड का पेट्रोल ऑक्टेन हंड्रेड। अब इससे क्या होगा समझिए आप लोग, ये पेट्रोल की एक और हाई क्वालिटी वर्जन है, ठीक है, एक प्रीमियम क्वालिटी वर्जन है, तो बहुत ही शुद्ध पेट्रोल है ये। तो इसको अब प्रोवाइड करेगा आई ओ सी एल। तो यू पी की मथुरा रिफाइनरी में इसे तैयार किया गया है। अब दोस्तों इससे भारत भी उन चुनिंदा देशों में शामिल हो गया है जहां पर बेटर क्वालिटी का पेट्रोल प्रोवाइड किया जाएगा। ओके, अगला है, हाल ही में ओडिशा में कौन सा महोत्सव मनाया गया? ओडिशा में दोस्तों अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय रेत कला महोत्सव मनाया गया और कोणार्क का नृत्य महोत्सव भी मनाया गया। ये दोनों ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। ओडिशा में दो महोत्सव अभी हाल ही में रिसेंटली मनाए गए। अंतर्राष्ट्रीय रेत कला महोत्सव जो था दोस्तों इसका नौवां संस्करण था, ठीक है, नौवां संस्करण था। और जो कोणार्क का नृत्य महोत्सव हुआ इसका ये इकतीसवां संस्करण था। तो ध्यान रखिएगा दोनों। और महोत्सव और मेलों पर अभी हाल ही में मैंने आपको वीडियो दी हुई है, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो जरूर देखिए। अच्छा दोस्तों, आपके लिए टॉपिक वाइज करंट अफेयर की सीरीज स्टार्ट की गई है जिसमें हम लोग टॉपिक बाय टॉपिक सब कुछ कवर करते चलते हैं। तो अगर आप उन वीडियोज़ को नहीं देखते हैं या फिर उस प्लेलिस्ट की अभी तक किसी भी वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक कीजिए, जाइए वीडियो देखिए। इसकी पी डी एफ और क्विज़ वगैरह सब कुछ आपको एप्लीकेशंस पर मिल जाएंगी। तो आप लोग क्विजेस, पी डी एफ वगैरह सब कुछ पा सकते हैं, वीडियो वगैरह पा सकते हैं एम जे टी ऐप पर, जो भी टॉपिक वाइज वीडियोज़ बनती हैं। तो आप लोग उस प्लेलिस्ट की सारी वीडियोज़ जरूर देख डालिए। आने वाले दिनों में भी बहुत सारी वीडियोज़ उस प्लेलिस्ट में ऐड होने वाली हैं। अगला है, भारत ने गणतंत्र दिवस समारोह दो हज़ार इक्कीस में मुख्य अतिथि के रूप में किसे आमंत्रित किया?
तो भारत ने दोस्तों चीफ गेस्ट के रूप में इनवाइट किया है बोरिस जॉनसन को रिपब्लिक डे पर, यानी छब्बीस जनवरी को। बोरिस जॉनसन ये कौन है? ये ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर हैं। ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ये क्वेश्चन जरूर बन सकता है। चलिए अगला देखते हैं। टाइम मैगजीन ने first ever kid of the year किसे चुना? तो टाइम मैगजीन ने अभी हाल ही में first ever kid of the year चुना है गीतांजलि राव को। भारतीय मूल की हैं गीतांजलि राव और ये हैं अमेरिका की। इनकी उम्र है पंद्रह वर्ष की। ठीक है, इन्होंने दोस्तों एक्चुअली में एक डिवाइस बनाया है टेथिस नाम का। किस नाम का? टेथिस नाम का एक डिवाइस डेवलप किया है और ये डिवाइस जो है पानी में लेड की मात्रा पता लगाता है। साथ ही साथ ये नशे की लत से भी बचाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। इस वजह से इनके इस रिसर्च के लिए, डेवलपमेंट के लिए इनको चुना गया है टाइम मैगजीन का kids of the year. Okay, अगला देखते हैं दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया topic wise G K G S की करंट अफेयर की सीरीज स्टार्ट की गई है। प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। उस सीरीज में हम लोग एक एक करके सब कुछ जानते चलते हैं। आयोजन सम्मेलन हुआ, पुस्तकें लेखक हुए, महोत्सव मेले हुए, ठीक है, ब्रांड एम्बेसडर हुआ और भी बहुत सारे टॉपिक हैं, सैन्य अभ्यास, खेल खिलाड़ी, ब्रांड एम्बेसडर, इन सब की प्लेलिस्ट बना करके डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, आप लोग वहां से देख सकते हैं। और सभी की पी डी एफ और सभी की क्विज आपको मिल जाएगी दोस्तों एमजेटी ऐप पर। गूगल प्ले स्टोर पर सर्च कीजिए और एमजेटी ऐप डाउनलोड कीजिए। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय शिक्षक ने वैश्विक शिक्षक पुरस्कार दो हज़ार बीस जीता? ग्लोबल टीचर अवार्ड ट्वेंटी ट्वेंटी। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी हाल ही में रंजीत सिंह दिसाले ने जीता है दोस्तों ग्लोबल टीचर अवार्ड ट्वेंटी ट्वेंटी। महाराष्ट्र के सोलापुर में ये जिला परिषद प्राथमिक विद्यालय में एक टीचर हैं, पढ़ाते हैं और लंदन में इन्होंने ये अवार्ड जीता हुआ है। ओके, चलिए सात करोड़ से ज़्यादा की धनराशि ये पाए हुए हैं पुरस्कार के रूप में। अगला, हाल ही में किसे पेटा का person of the year twenty twenty nominate किया गया है? तो इस बार दोस्तों जॉन अब्राहम को, जॉन अब्राहम एक्टर हैं, इनको चुना गया है पेटा का person of the year twenty twenty. PETA, PETA का फुल फॉर्म क्या होता है? People for the ethical treatment of animals. तो इसका person of the year John Abraham को चुना गया। पिछली बार अगर बात करें दो हज़ार उन्नीस की, तो दो हज़ार उन्नीस में दोस्तों विराट कोहली को पेटा इंडिया का चुना गया था पर्सन ऑफ the year. और ग्लोबल में देखा जाए तो जोकिन फियोनिक्स का, जो कि जोकर मूवी के एक्टर हैं, इनको चुना गया था ग्लोबल पेटा का पर्सन ऑफ the year. इस बार जॉन अब्राहम को चुना गया है। अगला देखते हैं, हाल ही में किसे फिट इंडिया मूवमेंट का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? तो अभी हाल ही में कुलदीप हांडू को दोस्तों फिट इंडिया मूवमेंट का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। कुलदीप हांडू कौन है? ये दोस्तों जम्मू कश्मीर के रहने वाले हैं, श्रीनगर के, और जम्मू कश्मीर के पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार विजेता हैं। ये वुशु खेल के कोच हैं। इंडिया के वुशु खेल जो होता है उस खेल के ये कोच हैं। तो इनको फिट इंडिया मूवमेंट का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अगला, पुरुष फुटबॉल लीग चैंपियनशिप की पहली महिला रेफरी कौन बनी? तो वो बन गई हैं स्टेफनी फ्रेपार्ट। स्टेफनी फ्रेपार्ट दोस्तों अभी हाल ही में फुटबॉल के पुरुष चैंपियनशिप में महिला रेफरी का किरदार इन्होंने निभाया है और ये बन गई हैं पहली महिला। चलिए अगला देखते हैं, हाल ही में एम डी एच मसाला कंपनी के संस्थापक का निधन हो गया, इनका क्या नाम था? इनका नाम था दोस्तों महाशय धर्मपाल गुलाटी।
महाशय धर्मपाल गुलाटी। भारत में इन्होंने एम डी एच कंपनी की नींव रखी, जो कि मसाला कंपनी है, और इसको धीरे धीरे ग्लोबल ब्रांड बनाया, एक दुनिया भर में फेमस किया। दोस्तों इनका जन्म हुआ था सियालकोट पाकिस्तान में, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस के विभाजन में ये भारत आ गए थे और यहीं पर इन्होंने मसाला कंपनी शुरू की। ओके, अच्छा, इन्हें दोस्तों भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान भी मिल चुका है, पद्म भूषण। कब मिला था? दो हज़ार उन्नीस में, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अट्ठानवे वर्ष की उम्र में ये इनका निधन हुआ है। अगला, विश्व मृदा दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड सॉइल डे, ये दोस्तों मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष पाँच दिसंबर को, ठीक है। वर्ल्ड सॉइल डे, ये दिवस मिट्टी की गुणवत्ता, उसकी क्वालिटी, उसके बारे में लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए, उसके महत्व के बारे में लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है। इस बार इसके लिए एक अभियान भी चलाया गया, कैंपेन भी चलाया गया फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, जिसका नाम है, अब इसे थीम भी आप कह सकते हैं, जिसका नाम है keep soil alive protect soil biodiversity. इसे थीम कहिए या कैंपेन चाहिए, ठीक है। पहली बार दोस्तों दो हज़ार चौदह में मनाया गया था वर्ल्ड सॉइल डे। अच्छा, पाँच दिसंबर को एक और इम्पोर्टेंट दिवस मनाया गया, इंटरनेशनल वॉलंटियर डे या अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस, इसे भी आपको याद रखना चाहिए। उसकी थीम थी together we can through volunteering. Okay दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट डेज और थीम होते हैं उनको मैं स्टडी मटेरियल सेक्शन में डाल देता हूं, आप लोग फ्री में जाकर के रीड कर सकते हैं एमजेटी ऐप पर। नेक्स्ट बात करते हैं, किस राज्य सरकार ने सरकारी स्कूलों और मदरसों में पढ़ने वाले छात्रों को मुफ्त टैबलेट देने की घोषणा की? तो अभी हाल ही में दोस्तों पश्चिम बंगाल सरकार ने गवर्नमेंट स्कूल और मदरसों में पहने पढ़ने वाले छात्रों को फ्री में टैबलेट देने की घोषणा की है। वहां पर चुनाव आने वाले हैं तो अब चुनावी रेवड़ियां बटना शुरू हो गई हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर माजेर हाट ब्रिज का नाम बदलकर क्या रखा गया? इस ब्रिज का नाम बदल करके जय हिंद ब्रिज रख दिया गया है, ठीक है। छह सौ पचास मीटर लंबा ये ब्रिज है और इसका नाम अब चेंज किया जाएगा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की एक सौ पच्चीसवीं जयंती पर इसका नाम चेंज किया जाएगा, रखा जाएगा जय हिंद ब्रिज, ठीक है। पश्चिम बंगाल में ये भी है। अगला, फॉर्चून की business person of the year twenty twenty की लिस्ट में टॉप पर कौन है? अब देखिए दोस्तों, फॉर्चून की business person of the year की लिस्ट है ये, इसमें टॉप पर है एलन मस्क, जो कि हैं टेस्ला और स्पेस एक्स के मालिक। अभी दोस्तों टाइम मैगजीन ने भी अपना business person of the year का लिस्ट जारी किया है और उसमें एरिक युआन को टॉप पर रखा है। किसे? एरिक युआन को, जो कि हैं जूम के सी ई ओ। युआन, जूम कंपनी आप लोग सुने हैं ना, वीडियो कॉलिंग वाला कंपनी, इसके सी ई ओ को चुना गया टाइम मैगजीन का business person of the year. दोनों में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, मैंने आपको क्वेश्चन ऑफ the day में भी पूछा था और उसमें कई लोग गलत आंसर कर दिए थे, तो कंफ्यूज आपको नहीं होना है, छोटी छोटी कंफ्यूजन ही एग्जाम में बुरा प्रभाव डालती हैं। चलिए बात करते हैं अगला, चांद पर झंडा फहराने वाला दूसरा देश कौन बना? दूसरा देश बन गया है दोस्तों चाइना। चाइना ने अभी आपको याद होगा चांग ई फाइव अपना रोवर लॉन्च किया था। क्या? चांग ई फाइव नाम का रोवर लॉन्च किया था, तो उसने वहां पर जा करके झंडा फहराया है चाइना का। ओके, वो गया था पत्थरों के सैंपल लाने चंद्रमा पर, इसको आपको ध्यान रखना है। इससे पहले पहला देश कौन था? अमेरिका था। अमेरिका ने दोस्तों उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ बहत्तर के बीच में चंद्रमा पर छः बार झंडे लगाए थे। ओके, अमेरिका का अपोलो मिशन ही आपको याद होना चाहिए। अगला, नई दिल्ली में नए संसद भवन की आधारशिला किसने रखी? Very most important question. इसकी आधारशिला रखी है दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। ये बनकर के तैयार होगा दो हज़ार बाईस में, दो हज़ार बाईस में, ठीक है। ये नया संसद भवन भी दोस्तों नई दिल्ली में ही बनाया जा रहा है, जस्ट पुराने संसद के सामने बनाया जा रहा है और ये सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना के तहत बनाया जा रहा है। त्रिभुजाकार होगा इस बार का नया संसद भवन और इस पर मैंने आपको एक डिटेल वीडियो दी हुई है, आप इस डिटेल वीडियो को देख सकते हैं क्योंकि ये है इंपॉर्टेंट टॉपिक और यहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे जरूर, तो आपको इस क्वेश्चंस के बारे में सारी डिटेल्स पता होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में छोटे जानवरों के लिए देश का पहला इको ब्रिज खोला गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों उत्तराखंड में छोटे जानवरों के लिए देश का पहला इको ब्रिज खोला गया। अब ये इको ब्रिज क्या होता है? इको ब्रिज दोस्तों ऐसा ब्रिज है जो किसी जो जंगल से होकर जाने वाले जो रास्ते होते हैं, रोड होते हैं, उन पर उनके ऊपर बना दिया जाता है, एक छोटा सा ब्रिज बनाया जाता है। जंगल दोनों तरफ अगर हैं और बीच में अगर रोड गया हुआ है तो दोनों तरफ जंगल को आपस में जोड़ने के लिए ऊपर ऊपर से लगभग चालीस फुट की ऊंचाई पर एक ब्रिज बना दिया गया है। और इससे होगा यही कि जो छोटे छोटे रेंगने वाले जो जानवर हैं, सरीसृप जानवर हैं, जैसे सांप हो गया, ठीक है, बिच्छू हो गया, अजगर वगैरह हो गया, ये सब एक तरफ से दूसरी तरफ आसानी से ऊपर से ही पार हो जाया करेंगे, जिससे जो गाड़ी के नीचे दबकर कुचलकर मर जाया करते थे वो नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो ये नब्बे फीट की लंबाई वाला, चालीस फीट की ऊंचाई वाला, चालीस फीट की ऊंचाई पर बनाया गया है, दो लाख की लागत से उत्तराखंड ने इसे बनाया है और ये बन गया है भारत का पहला इको ब्रिज। चलिए अगला देखते हैं, एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया के मुख्य कोच कौन बनाए गए? एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया के मुख्य कोच तो वो बनाए गए राधा कृष्ण नायर जी। राधा कृष्ण नायर ये दोस्तों एक्चुअली में कार्यवाहक अभी तक थे मुख्य कोच, क्योंकि बहादुर सिंह ने इस्तीफा दिया था जुलाई में, अभी हाल ही में जुलाई दो हज़ार बीस में इस्तीफा दिया था इन्होंने कुछ महीनों पहले, तो तब से राधा कृष्ण नायर जी ये एज ए कार्यवाहक काम कर रहे थे, लेकिन अब इनको पूर्णकालिक कोच नियुक्त कर दिया गया है। किसका? एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया का, जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियालीस में और हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। अगला है, किस कंपनी ने अपनी वर्चुअल करेंसी का नाम लिब्रा से बदलकर डायम रखा? दोस्तों वर्चुअल करेंसी लिब्रा किसकी थी? फेसबुक की थी, और फेसबुक ने इसका नाम अब चेंज कर दिया है, अब इसका नाम होगा डायम। क्या नाम होगा? डायम होगा। ओके, वर्चुअल करेंसी यानी तो आभासी मुद्रा, ठीक है, वर्चुअल करेंसी जैसे बिटकॉइन वगैरह हो गया वैसे ही। चलिए अगला, हाल ही में किसे सिंगापुर के the Straits times द्वारा एशियंस ऑफ the year चुना गया? सिंगापुर के the Straits times द्वारा एशियंस ऑफ the year का अवार्ड किसे दिया गया? तो अदार पूनावाला को। किसे? अदार पूनावाला, ये सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सी ई ओ हैं, इनको चुना गया है। क्लियर। अगला देखते हैं, केंद्र सरकार ने कब से यू पी आई पेमेंट पर एक्स्ट्रा चार्ज लगाने की घोषणा की है? तो केंद्र सरकार ने घोषणा की है कि एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से यू पी आई पेमेंट्स अगर आप करते हैं थर्ड पार्टी ऐप से, जैसे गूगल पे, फ़ोन पे, अमेजन पे वगैरह से, तब एक्स्ट्रा चार्ज लिए जाएंगे। क्लियर। यू पी आई का फुल फॉर्म क्या होता है? यू पी आई का फुल फॉर्म भी कई एग्जाम से पूछा गया है, तो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है। ठीक है, अगला देखते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने कब से आर टी जी एस प्रणाली को सुविधा को चौबीस गुणे सात प्रदान करने की घोषणा की है? यानी कि प्रत्येक वर्ष तीन सौ पैंसठ दिन अब चौबीस आवर और सातों दिन प्रोवाइड किए जाएंगे आर टी जी एस सिस्टम। ठीक है, आर टी जी एस system से पेमेंट। तो ये चौदह दिसंबर को घोषणा हुआ कि चौदह दिसंबर के बाद से तत्काल प्रभाव से आर टी जी एस जो है वो दिन रात कभी भी किसी भी समय किया जा सकेगा, पेमेंट किया जा सकेगा। ओके, अच्छा, आर टी जी एस का फुल फॉर्म भी कभी कभी पूछ लेता है। इसका फुल फॉर्म होता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। क्या होता है? रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है इसका फुल फॉर्म। अगला, हाल ही में किस बैंक ने आई मोबाइल पे नाम का यू पी आई ऐप लॉन्च किया? अभी हाल ही में दोस्तों आई सी आई सी आई बैंक ने आई मोबाइल पे नाम से एक यू पी आई ऐप लॉन्च किया है। अब ये यू पी आई ऐप दोस्तों ये किसी भी बैंक के कस्टमर्स के लिए है। जनरली ये देखा जाता है जो बैंकें होती हैं वो अपनी ही बैंक के अपने ही कस्टमर के लिए लॉन्च करती हैं एप्लीकेशन, बट इसने लॉन्च किया है किसी भी कस्टमर के लिए। जैसे आप गूगल पे यूज़ करते हो, फ़ोन पे यूज़ करते हो, आपका चाहे जो बैंक अकाउंट है आप किसी भी बैंक अकाउंट को लिंक कर सकते हो यू पी आई पेमेंट के लिए। ऐसे ही आई सी आई सी आई बैंक ने आई मोबाइल पे लॉन्च किया है जिससे किसी भी बैंक के कस्टमर अपना बैंक अकाउंट ऐड करके पेमेंट्स वगैरह कर सकते हैं। आई सी आई सी आई बैंक के बारे में जानिए। इसकी स्थापना दोस्तों हुई थी नाइनटीन नाइंटी फोर को, मुंबई में हेडक्वार्टर है और इसके एम डी और सी ई ओ हैं संदीप बख्शी जी। अगला है, फार्मूला टू रेस जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? पहले भारतीय बन गए हैं दोस्तों Jehan Daruvala. Jehan Daruvala Rio racing driver के ड्राइवर हैं और इन्होंने फार्मूला टू रेस जीता है। ये रेस जीतने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। क्लियर। साखीर ग्रैंड प्रिक्स इन्होंने जीता हुआ है, साखीर ग्रैंड प्रिक्स में ये रेस जीती हुई है। चलिए अगला देखते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार ने जी एस टी करदाताओं के लिए कौन सी योजना शुरू की? जी एस टी करदाताओं के लिए, जी एस टी टैक्स पेयर के लिए क्यू आर एम पी योजना शुरू की गई है। क्यू आर एम पी का फुल फॉर्म होता है quarterly return filing and monthly payment of taxes. फिर से बोल रहा हूँ, quarterly return filing and monthly payment of taxes. तो ये बेसिकली क्वार्टरली रिटर्न फाइल करने के लिए और मंथली पेमेंट करने के लिए, जो टैक्सों का पेमेंट करना पड़ता है उसे मंथली भी किया जा सकता है अब इस योजना के तहत, तो इसलिए लॉन्च किया है केंद्र सरकार ने। ओके, जी एस टी यानी कि गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, इस पर पूरी की पूरी मैंने आपको वीडियो बना करके दी हुई है, बहुत अच्छी वीडियो आपको जरूर देखिएगा। एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को पूरे भारत भर में आधी रात से लागू हुआ जी एस टी। भारत का जी एस टी कनाडा मॉडल पर आधारित है। भारत एक सौ इकसठवां देश बना था जी एस टी लागू करने वाला। पहला देश था फ्रांस और पहला राज्य भारत में बना असम जिसने जी एस टी को अपने राज्य में लागू होने दिया। जम्मू कश्मीर बना था दोस्तों सबसे आखिरी राज्य।
एक सौ एकवें संविधान संशोधन के तहत जी एस टी भारत में लागू किया गया, जबकि इसके लिए बिल पारित किया गया था एक सौ बाईसवां, ठीक है, एक सौ बाईसवां बिल लाया गया था और एक सौ एकवें संविधान संशोधन के तहत जी एस टी भारत में लागू हुआ था। जी एस टी भवन अभी हाल ही में इसका उद्घाटन किया गया है, कहाँ पर? पंचकुला हरियाणा में, याद रखिएगा। अगला, हाल ही में किसने आगरा मेट्रो रेल परियोजना का शिलान्यास किया? तो अभी हाल ही में आगरा मेट्रो रेल परियोजना का शिलान्यास किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। आगरा में भी अब मेट्रो रेल चलाए जाएंगे, दो कॉरिडोर में चलाए जाएंगे, ताजमहल, आगरा किला, सिकंदरा जैसे क्षेत्रों को जोड़ा जाएगा, ठीक है, इसके तहत। चलिए अगला देखते हैं, हाल ही में किस देश ने अपने कृत्रिम सूर्य का सफलतापूर्वक सक्रिय किया या परीक्षण किया? तो अभी हाल ही में चाइना ने दोस्तों एक न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर का एक टेस्टिंग किया है, न्यूक्लियर फ्यूजन। अब देखिए न्यूक्लियर फ्यूजन यानी कि नाभिकीय संलयन। नाभिकीय संलयन दोस्तों ये बहुत ही रेयर केसेस में होता है। अब तक आपने न्यूक्लियर फिशन का टेस्टिंग देखा। न्यूक्लियर फिशन जो होता है नाभिकीय विखंडन, ये परमाणु बम वगैरह बनाने की प्रक्रिया में होता है। लेकिन नाभिकीय संलयन की जो प्रक्रिया होती है बहुत ही टफ होती है, जो सूर्य में होता है, आप लोग पढ़े भी होंगे साइंस में, सूर्य में नाभिकीय संलयन प्रक्रिया होती है, ठीक है। और इसी वजह से हाइड्रोजन बम्स वगैरह जो बनाए जाते हैं वो नाभिकीय संलयन प्रक्रिया पर आधारित होते हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस मैं आपको इसी में बता दिया हूँ, अगर आप इसको फिर से सुनेंगे, ये जो क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन है, आपको कम से कम तीन से चार क्वेश्चंस मिल जाने वाले हैं। ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं साइंस में, ठीक है। अच्छा, इस रिएक्टर का नाम क्या है? इसका नाम है H L two M tokamak reactor. क्या? H L two M tokamak reactor, जिसका अभी हाल ही में चाइना ने परीक्षण किया है और इसे कृत्रिम सूर्य कहा जा रहा है, आर्टिफिशियल सन कहा जा रहा है। अगला देखते हैं, अगला है किस देश ने धनी लोगों पर मिलेनियर्स टैक्स लगाने की घोषणा की? मिलेनियर्स टैक्स ये दोस्तों अर्जेंटीना ने लगाने की घोषणा की है। कोविड नाइन्टीन महामारी के टाइम पर मेडिकल इक्विपमेंट वगैरह हुआ, इसकी आपूर्ति करना, राहत उपायों के लिए मनी कलेक्ट करना, इन सब चीज़ों के लिए मिलेनियर्स टैक्स लगाने की घोषणा की है अर्जेंटीना ने। इसमें बेसिकली है ये कि दो सौ मिलियन पेसो, वहाँ पर पेसो चलती है, वहाँ की मुद्रा होती है पेसो, तो दो सौ मिलियन पेसो से अधिक जो भी कमाई करते हैं, ऐसे लगभग बारह हज़ार लोग हैं इनके देश में अर्जेंटीना में, इन सबसे एक एक्स्ट्रा टैक्स मिलेनियर्स टैक्स वसूला जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, हाल ही में नेपाल और चीन ने संयुक्त रूप से माउंट एवरेस्ट की नई संशोधित ऊंचाई किसने कितनी घोषित की है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। चाइना और नेपाल इन दोनों ने बताया है कि अब माउंट एवरेस्ट की नई संशोधित ऊंचाई जो है वो है आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छः मीटर। बी ऑप्शन जो आपको दिख रहा है eight eight four eight point eight six metre, ये होगी अब माउंट एवरेस्ट की नई संशोधित ऊंचाई। आपको बता दें दोस्तों नाइनटीन फिफ्टी फोर में उन्नीस सौ चौवन में सर्वे ऑफ इंडिया ने आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर की ऊंचाई बताई थी, ठीक है। ये ऊंचाई ही तब से मानी जा रही थी, लेकिन अब नई संशोधित ऊंचाई होगी माउंट एवरेस्ट की, दुनिया की सबसे ऊंची पहाड़ी चोटी की। अगला है राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार ट्वेंटी ट्वेंटी से किसे सम्मानित किया गया? तो अभी हाल ही में आई सी ए आर को, Indian Council of Agriculture Research Research को, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद को राजा भूमिबोल विश्व मृदा पुरस्कार ट्वेंटी ट्वेंटी से सम्मानित किया गया है। ये पुरस्कार किसके द्वारा दिया गया? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, एफ ए ओ के द्वारा प्रत्येक वर्ष दिया जाता है। पाँच दिसंबर को आपको पता है, अभी मैंने बताया विश्व मृदा दिवस मनाया गया, उसी के अवसर पर इसकी घोषणा की जाती है। आई सी ए आर के बारे में थोड़ा सा और जान लीजिए दोस्तों। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनतीस में, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है और डायरेक्टर हैं त्रिलोचन महापात्रा। कौन है? त्रिलोचन महापात्रा जी। अगला है, वर्ष दो हज़ार इक्कीस के एशिया क्रिकेट कप की मेज़बानी कौन करेगा? तो ट्वेंटी ट्वेंटी वन के एशिया क्रिकेट कप की मेज़बानी दोस्तों अब करेगा श्रीलंका। कौन? श्रीलंका करेगा। दोस्तों पाकिस्तान करेगा दो हज़ार बाईस के एशिया क्रिकेट कप की मेज़बानी। पाकिस्तान एक्चुअली दो हज़ार बीस में भी करने वाला था, लेकिन ड्यू टू कोविड नाइन्टीन कोई गया ही नहीं खेलने, तो दो हज़ार बाईस में करेगा एशिया क्रिकेट कप की मेज़बानी। चलिए अगला, climate exchange performance index twenty twenty one में भारत किस स्थान पर है? तो भारत है दोस्तों climate change performance index twenty twenty one की रिपोर्ट में दसवें स्थान पर। इस बार दसवें स्थान पर है, पिछली बार नौवें स्थान पर था। पहले तीन स्थान की अगर बात की जाए तो पहले तीन स्थान पर कोई देश है ही नहीं, ठीक है, क्योंकि किसी ने भी क्राइटेरिया पूरा नहीं किया है, तो टॉप थ्री रैंक खाली है। इसके बाद चौथे स्थान पर है स्वीडन, पांचवें पर है यू के, छठे स्थान पर है डेनमार्क। क्लियर रखिएगा आप लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अगला, फोर्ब्स की दुनिया की सौ सबसे शक्तिशाली महिलाओं की लिस्ट में टॉप पर कौन है? फोर्ब्स ने दुनिया की hundred top hundred most powerful womens की लिस्ट जारी की है। इसमें टॉप पर हैं एंजेला मार्केल, लगातार दस वर्षों से ये टॉप पर बनी हुई हैं। सेकंड पर हैं क्रिस्टीन लेगार्डे और थर्ड पर आ गई हैं कमला हैरिस। कमला हैरिस आपको पता है यू एस की vice president, United States of America की। अब देखिए यहाँ से इंडिया से रिलेटेड क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है आपसे, इंडिया की टॉप थ्री वीमेन कौन है? दोस्तों इंडिया में टॉप पर हैं, भारत की जो इस लिस्ट में टॉप पर हैं वो हैं निर्मला सीतारमण जी। इनकी ओवरऑल रैंक है इकतालीस, ठीक है। भारत की ये सबसे मोस्ट पावरफुल लेडी हैं और ओवरऑल इनकी रैंक है इकतालीसवीं। पचपनवां स्थान है रोशनी नादर मल्होत्रा जी का, जो एच सी एल की चेयरपर्सन है और भारत की दूसरी सबसे मोस्ट पावरफुल वीमेन है। इनका ओवरऑल रैंक है पचपनवां। अड़सठवें स्थान पर है किरण मजूमदार शाह, जो कि हैं दोस्तों ओवरऑल अड़सठवें स्थान पर भारत की तीसरी मोस्ट पावरफुल वीमेन। क्लियर, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अगला, हाल ही में मध्य प्रदेश के किस शहर को यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत शहर घोषित किया गया? मध्य प्रदेश के दो शहरों को घोषित किया गया है, ग्वालियर और ओरछा। उपरोक्त तो दोनों ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। ऐतिहासिक शहर हैं मध्य प्रदेश के, इनको यूनेस्को की विश्व विरासत शहर की लिस्ट में शामिल किया गया है, ठीक है। अब देखिए यूनेस्को में विश्व विरासत शहरों की कुल संख्या हो गई है अब चालीस भारत में, ठीक है। भारत में यूनेस्को की टोटल वर्ल्ड हेरिटेज जो सिटीज़ हैं उनकी संख्या हो गई है चालीस, इसको याद रखना है। यूनेस्को के बारे में थोड़ा सा आप जान लीजिए, आंद्रे अजोले इसके डायरेक्टर जनरल हैं, पेरिस में है हेडक्वार्टर और उन्नीस सौ पैंतालीस में हुई थी इसकी स्थापना। यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या होता है आप लोग कमेंट करके बताइए, बहुत ईजी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला, हाल ही में स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोविन नाम का एक ऐप लॉन्च किया, इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका पर्पज है दोस्तों कोविड नाइन्टीन टीकाकरण को ट्रैक करना। अब कोविड नाइन्टीन वैक्सीन आएगी, टीकाकरण कराया जाएगा, वैक्सीनेशन कराया जाएगा, तो कहाँ पर वैक्सीन पहुँच पा रही है, कितनी मात्रा में पहुँच पा रही है, कहीं उसके प्रति कोई धांधली नहीं हो रही है, इन सब चीज़ों को ट्रैक करने के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है कोविन। ओके, अगला, विश्व athlete of the year twenty twenty का खिताब किसने जीता है? World athlete of the year twenty twenty इसका खिताब जीता है दोस्तों यूलिमर रोहास ने और मांडो डुप्लांटिस ने, इन दोनों ने जीता है। अब देखिए मांडो डुप्लांटिस जो हैं ये पुरुषों का जीते हैं, ये स्वीडिश के पोल वाल्टर हैं और इन्होंने पुरुषों का विश्व athlete of the year, world athlete of the year twenty twenty का टाइटल जीता। जबकि यूलिमर रोहास जो हैं ये दोस्तों हैं वेनेजुएला की, वेनेजुएला की ट्रिपल जंपर हैं और इन्होंने जीता महिलाओं का world athlete of the year का पुरस्कार। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है, विश्व स्वास्थ्य संगठन फाउंडेशन का पहला सी ई ओ किसे नियुक्त किया गया? तो अभी हाल ही में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का फाउंडेशन एक नया विभाग बनाया गया है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का, इसका पहला सी ई ओ नियुक्त किया गया दोस्तों अनिल सोनी को। अनिल सोनी कौन है? ये भारतीय मूल के अमेरिकन हैं, हेल्थ स्पेशलिस्ट हैं। इनको अभी हाल ही में चुना गया है world health organisation foundation का पहला सी ई ओ। इससे पहले दोस्तों अमेरिका में ये ग्लोबल हेल्थ केयर कंपनी के वियाट्रिस में काम करते थे, एक वियाट्रिस नाम की कंपनी है उसमें काम करा करते थे। अगला, विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? विश्व मानवाधिकार दिवस ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है दिसंबर का, वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे दस दिसंबर को ये प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, लोगों को उनके अधिकार के बारे में बताने के लिए, जागरूकता फैलाने के लिए। कब से मनाया जाना शुरू हुआ? तो ये दिवस दोस्तों उन्नीस सौ अड़तालीस से ही मनाया जाता है, उन्नीस सौ अड़तालीस से मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष विश्व मानवाधिकार दिवस। इस बार की थीम थी recover better stand up for human rights. I repeat, recover better stand up for human rights. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया? अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन हो चुका है चेंज। एक्चुअली में जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट की जो चीफ जस्टिस थी गीता मित्तल जी, गीता मित्तल जी अभी हाल ही में रिटायर हुई हैं। तो अब वहाँ पर कार्यवाहक नियुक्त तो किए गए थे राजेश बिंदल, बट अब ये चेंज कर दिए गए हैं। अभी आपको पता हो, अभी लेटेस्ट करंट अफेयर में आपको बताऊँ, बहुत सारे न्यायाधीशों को चेंज किया गया है, ट्रांसफ़र किया गया है, नई नियुक्तियाँ की गई हैं। पूरी की पूरी लिस्ट एक बार से अपडेट करनी पड़ेगी आपको, इस वजह से ये क्वेश्चन अभी आप मत याद कीजिए, ठीक है। चलिए इसके बारे में जल्द ही आपको अपडेट किया जाएगा। एक्चुअल में अभी पूरी नियुक्ति हुई नहीं है, अभी एक सुझाव भेजा गया है, प्रस्ताव भेजा गया है, लेकिन लगभग सभी हाई कोर्ट्स जो हैं वो चेंज होंगे इसके तहत। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। वर्ल्ड स्क्वैश फेडरेशन की नई अध्यक्ष कौन बनाई गई? वर्ल्ड स्क्वैश फेडरेशन, इसकी नई अध्यक्ष बनाई गई जेना वोल्ड्रिज। कौन? जेना वोल्ड्रिज, ये हैं इंग्लैंड की। तो इन्हें दसवां अध्यक्ष बनाया गया वर्ल्ड स्क्वैश फेडरेशन का। वर्ल्ड स्क्वैश फेडरेशन जो है दोस्तों, इसका हेडक्वार्टर है, मुख्यालय है हेस्टिंग में, यू के में, यूनाइटेड किंगडम में, और इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन सिक्सटी सेवन में। तो नई अध्यक्ष होंगी जेना वोल्ड्रिज। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किसे FICCI India sports award twenty twenty प्रदान किया गया? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, FICCI India sports award twenty twenty. तो बजरंग पूनिया और इलावेनिल वालारिवान, इन दोनों को इस बार वर्ष दो हज़ार बीस का फिक्की इंडिया स्पोर्ट्स अवार्ड दिया गया है। अब देखिए दोस्तों, बजरंग पूनिया ये कौन है? ये पहलवान है, रेसलर हैं, राजीव गांधी खेल रत्न भी पा चुके हैं दो हज़ार उन्नीस में, पद्मश्री भी पा चुके हैं ये दो हज़ार उन्नीस में ही, इनको चुना गया। एलावेनिल वालारिवान ये शूटर हैं, ठीक है, शूटिंग चैंपियनशिप की खेलते हैं और इनको इनकी कैटेगरी में यानी शूटिंग में दिया गया है। अगला, फुटबॉल खेलने वाली दुनिया की पहली ट्रांसजेंडर महिला कौन बनी? तो वो बन गई हैं मारा गोमेज। मारा गोमेज दोस्तों अभी हाल ही में विला सैन कार्लोस टीम से इन्होंने फुटबॉल खेला अर्जेंटीना में, और ये ट्रांसजेंडर महिला हैं तो बन गई हैं दुनिया की पहली ट्रांसजेंडर महिला वीमेन। अगला, हाल ही में प्रधानमंत्री ने किस उद्देश्य से पी एम वानी योजना लॉन्च की? इस महीने की सबसे चर्चित योजना पी एम वानी योजना। पी एम वानी का फुल फॉर्म होता है दोस्तों prime minister wifi access network interface. तो इस योजना के तहत किसी भी व्यक्ति को आवासीय क्षेत्र में किराने की दुकान के मालिक से लेकर के चाय की दुकान का मालिक जो भी हो, इन सभी के स्थानों पर वाईफाई एक्सेस प्रोवाइड किया जा सकेगा, वाईफाई हॉटस्पॉट्स दिया जा सकेगा, जिससे यानी इसका मेन मकसद है हर एक सार्वजनिक सार्वजनिक स्थल पर फ्री वाईफाई एक्सेस प्रोवाइड किया जाए। तो ये तीन स्टेप में होंगे, पी डी ओ यानी पब्लिक डाटा ऑफिस और पी डी ओ ए यानी पब्लिक डाटा ऑफिस एग्रीगेटर और ऐप प्रोवाइडर। इन तीन स्टेप्स के माध्यम से फ्री में इंटरनेट एक्सेस पहुंचाया जाएगा लोगों तक। तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला, पचास Asian celebrities in the world list twenty twenty में शीर्ष पर कौन है? तो अभी हाल ही में दोस्तों सोनू सूद जी को टॉप पर रखा गया है। fifty Asian celebrities in the world list twenty twenty में टॉप पर हैं सोनू सूद। ये रिपोर्ट जारी की है यूनाइटेड किंगडम की ईस्टर्न आई न्यूज़पेपर ने, एक न्यूज़पेपर है ईस्टर्न आई, उसने लॉन्च किया है। ठीक है, सोनू सूद से रिलेटेड क्वेश्चंस जानिए दोस्तों, यहाँ से क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा बनेंगे। सोनू सूद ने जो वर्क किया है, जो काम किया है देश के जो प्रवासियों के लिए, बहुत सारे गरीबों के लिए, ये बहुत ही सराहनीय है और इस वजह से इनको कई अवार्ड्स मिले हैं। जैसे अभी हाल में यू एन डी पी ने, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने सोशल ह्यूमैनिटेरियन एक्शन का अवार्ड दिया है, सोशल ह्यूमैनिटेरियन एक्शन अवार्ड। इसके साथ ही इन्होंने I am no मसीहा नाम से एक पुस्तक लॉन्च की है, ये भी बहुत ज़्यादा चर्चा का विषय रही है, याद रखिएगा। पंजाब का नया राज्य आइकॉन इनको चुना है भारत के चुनाव आयोग ने, ये भी आपको याद रखना चाहिए। साथ ही साथ इनको ओयो होटल्स का और एसर इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। दोस्तों ऐसे ही डिटेल जानकारी हमारी ई बुक्स में आपको प्रोवाइड की जाती है, आप हमारे ई बुक्स वगैरह परचेज कर सकते हैं। एमजेटी ऐप में जाइए, सिंपली आप ई बुक्स वहां पर मिल जाएंगी, ई बुक सेक्शन में जाकर के। एमजेटी ऐप को तो दोस्तों आप लोग ज़रूर अपने पास रखिए, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है आने वाले दिनों में भी, और ऑलरेडी इसमें बहुत सारे मटेरियल अवेलेबल हैं। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप इसका फ़ायदा उठा सकते हो। एमजेटी ऐप बिल्कुल फ्री में है, आप लोग डाउनलोड कीजिए गूगल प्ले स्टोर से और इसका फ़ायदा उठाइए, बहुत सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जानी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्ष दो हज़ार बीस का युवा गणितज्ञ रामानुजन पुरस्कार किसने जीता? ये पुरस्कार जीता है दोस्तों कैरोलिना अर्जो ने। किसने? कैरोलिना अर्जो ने जीता है युवा गणितज्ञ रामानुजन पुरस्कार, ठीक है, यानी कि यंग मैथमेटिशियन रामानुजन अवार्ड। दोस्तों Carolina Arzo I M P A की I M P A की गणितज्ञ हैं। I am P A का मतलब होता है Institute for Pure and Applied Mathematics. अगला क्वेश्चन, टाइम मैगजीन ने Time Person of the Year twenty twenty किसे चुना? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। टाइम मैगजीन ने दोस्तों दो हज़ार बीस का Time Person of the Year चुना है कमला हैरिस को और जो बिडेन को। जो बिडेन दोस्तों अमेरिका के नए प्रेसिडेंट बने हैं, कमला हैरिस उन्हीं की वाइस प्रेसिडेंट बनी हैं। उपरोक्त तो दोनों ऑप्शन आपका करेक्ट करेक्ट होगा। इस बार दोनों को टाइम मैगजीन का पर्सन ऑफ the year चुना गया है। अगला, किस टेलीकॉम कंपनी ने दुनिया का पहला सैटेलाइट आधारित narrow band I O T network launch किया? तो अभी हाल ही में बी एस एन एल ने, भारत संचार निगम लिमिटेड ने दोस्तों दुनिया का पहला सैटेलाइट आधारित narrow band I O T, I O T यानी internet of things network launch किया है। इसके लिए दोस्तों इसने स्काईलो टेक इंडिया के साथ साझेदारी की है। अब देखिए ये क्या होता है, इससे दोस्तों भारत के समुद्री इलाकों में या समुद्र में या फिर जहां खदान होती हैं बहुत गहराई में या फिर कोई ऐसा आउट ऑफ रेंज इलाका जहां पर नेटवर्क नहीं पहुंचाया जा सकता है, वहां पर इस नेटवर्क के ज़रिए सैटेलाइट के माध्यम से नेटवर्क पहुंचाया जाएगा। इंटरनेट ऑफ थिंग के माध्यम से narrow band internet of thing network launch किया है दुनिया का पहला। किसने? बी एस एन एल ने। बी एस एन एल के बारे में जानिए, इसके करंट टाइम पर चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं पी के पुरवार, प्रवीण कुमार पुरवार। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है और स्थापना हुई थी सन दो हज़ार में। अगला, हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक दर्जा पाने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बना? तो सौ परसेंट ऑर्गेनिक का यानी जैविक दर्जा प्राप्त करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है दोस्तों लक्षद्वीप। कौन सा? लक्षद्वीप।
अब देखिए इसका मतलब ये है कि यहाँ पर कृषि कार्य के लिए किसी भी सिंथेटिक उर्वरकों का या फिर किसी भी कीटनाशकों का प्रयोग नहीं किया जाता है। ओके, अच्छा, लक्षद्वीप के ही अभी हाल ही में प्रशासक थे दिनेश्वर शर्मा, इनका भी निधन हुआ है इसी महीने। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। दोस्तों बहुत मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाई जाती है, आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो। आपके लाइक और शेयर से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। देखिए आप लोग के एग्जाम को देखते हुए मैंने आप लोग की रिक्वेस्ट पर वीडियो बहुत ही जल्द प्रोवाइड की है, जिससे कम से कम आपको एग्जाम जाने देने से पहले ही बहुत सारे क्वेश्चंस मिल जाएं ऐसे जो इंपॉर्टेंट हो, एक ही सिंगल वीडियो में आप रिवीजन करते हुए चले जाएं एग्जाम देने। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, अपने कम से कम दस दोस्तों के पास वीडियो को शेयर ज़रूर करना है आपको। आप लोग ठान लीजिए वीडियो को शेयर ज़रूर करना है। अगर आप वीडियो शेयर करते हो वही समझिए हमारी मेहनत का रिजल्ट होगा। अगला, टाइम मैगजीन ने business person of the year twenty twenty किसे चुना? अभी मैंने आपको शुरुआत में क्या बताया, फॉर्चून का business person of the year चुना गया एलन मस्क को, और टाइम मैगजीन का business person of the year चुना गया एरिक युआन को। एरिक युआन कौन है? ये जूम के सी ई ओ हैं। जूम आप जानते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऐप, ओके, इसके सी ई ओ हैं। तो इनको टाइम मैगजीन का चुना गया है। दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, दोनों को याद रखिएगा। अगला, नासा के प्रसिद्ध आर्टेमिस मिशन में किस भारतीय मूल के अंतरिक्ष यात्री को जगह मिली है? तो वो हैं राजा चारी। आप लोग देख रहे होंगे इस वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे सभी कवर अप किए गए हैं, एक भी क्वेश्चन मिस नहीं किया गया है दिसंबर मंथ से। आप बहुत ही अच्छी वीडियो देख रहे हैं, अगर आप इस वीडियो को देख करके जाते हैं दिसंबर मंथ से एक भी क्वेश्चन मिस्टेक करके नहीं आएंगे, ये मेरी गारंटी है। राजा चारी दोस्तों भारतीय मूल के हैं। नासा का जो फेमस मिशन है आर्टेमिस मिशन, जिसके तहत अट्ठारह अंतरिक्ष यात्रियों को भेजा जा रहा है। कहाँ पर? अंतरिक्ष में भेजा जा रहा है, ठीक है। अंतरिक्ष में कहाँ पर भेजा जा रहा है? चांद पर भेजा जा रहा है। नासा उन्नीस सौ सत्तर के बाद से एक बार फिर से चांद पर भेजने जा रहा है, ठीक है। अट्ठारह अंतरिक्ष यात्रियों में नौ महिलाएं होंगी, नौ पुरुष होंगे, एक पुरुष भारतीय मूल के हैं, राजा चारी। ओके, चलिए अगला देखते हैं। हाल ही में किस एन जी ओ ने संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार ट्वेंटी ट्वेंटी जीता? तो अभी हाल ही में दोस्तों हेल्प एज इंडिया इसने जीता है। ये एक एन जी ओ है, एन जी ओ मतलब नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, तो इसने जीता है संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या पुरस्कार दो हज़ार बीस। अगला है T I E global summit twenty twenty में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो दोस्तों अभी हाल ही में T I E global summit twenty twenty organise हुआ हैदराबाद में। ये दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा एंटरप्रेन्योरियल समिट था, विश्व का सबसे बड़ा एंटरप्रेन्योर समिट था, और ये आठ दिसंबर से दस दिसंबर के बीच में आयोजित हुआ। इसमें दो व्यक्तियों को दिया गया लाइफ टाइम अचीवमेंट का अवार्ड। एक तो यहीं पर आपको दिख जाएंगे बिल गेट्स, एक ऑप्शन में याद रखिएगा एफ सी कोहली को, फकीर चंद कोहली को, जो कि फाउंडिंग सी ई ओ हैं किसके? टी सी एस कंपनी के, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज सर्विसेज के इसके ये फाउंडिंग सी ई ओ रहे हैं, पहले सी ई ओ थे। इनको दोस्तों father of Indian I T industries भी कहा जाता है, यानी भारतीय I T industry का जनक कहा जाता है एफ सी कोहली को। तो उनको भी सम्मानित किया गया है, हाल ही में उनका निधन हो चुका है। बिल गेट्स तो आप जानते ही हैं, माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस स्टॉक एक्सचेंज ने बीम नाम का एक agriculture spot market platform launch किया? तो बी एस ई ने, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने लॉन्च किया है बीम नाम का। बीम का क्या फुल फॉर्म होता है? बीम का मतलब होता है B S E e agriculture market limited. तो इसने लॉन्च किया है खास करके किसानों के लिए। इस मार्केट प्लेटफॉर्म की मदद से अब किसी भी राज्य के किसान जो होंगे वो दूसरे राज्यों की मार्केट्स में पहुंच सकेंगे, वहां पर अपने फसलों की नीलामी कर सकेंगे। तो बी एस ई ने लॉन्च किया है। बी एस ई के बारे में जानिए, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज अठारह सौ पचहत्तर में हुई थी स्थापना, तब एशिया में कोई स्टॉक एक्सचेंज था ही नहीं, इस वजह से ये एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है, ठीक है, और दुनिया का दसवां सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज है। अच्छा, बी एस ई के नाम एक और रिकॉर्ड है, ये दुनिया का सबसे फास्ट स्टॉक एक्सचेंज है, सबसे तेज स्टॉक एक्सचेंज है B S E, Bombay stock exchange. अच्छा, इसके एम डी और सी ई ओ हैं आशीष कुमार चौहान जी, इसको भी आप लोग याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को ने किस देश के पहले राष्ट्रपति के नाम पर बंगबंधु अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार शुरू किया? यूनेस्को ने अभी हाल ही में बांग्लादेश के पहले राष्ट्रपति, first president of Bangladesh Sheikh Mujibur Rahman Bangabandhu, इनके नाम पर एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार की घोषणा की है। ये पुरस्कार दिया जाएगा दोस्तों क्रिएटिव इकोनॉमी के क्षेत्र में, क्रिएटिव इकोनॉमी यानी रचनात्मक अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में दिया जाएगा। इस पुरस्कार का पूरा नाम है बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार। दो वर्षों में एक बार दिया जाएगा। पुरस्कार राशि होगी पचास हजार यू एस डॉलर की। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, यूनेस्को के द्वारा दिया जा रहा है। ओके, तो बस दोस्तों ये तो थी हमारी इंपॉर्टेंट वीडियो दिसंबर मंथ की। I hope आप लोगों ने बहुत ही एनर्जी के साथ बहुत ही यूजफुल कंटेंट पाया हुआ है। वीडियो को जल्दी से कर दीजिए लाइक, अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करिएगा। शेयर आप लोग जरूर कर दीजिएगा, कम से कम दस दोस्तों के पास अगर आप लोग शेयर कर देंगे तो मुझे लगेगा कि मेरी ये मेहनत जो है ये निश्चित ही आपके लिए हेल्पफुल साबित हुई है। मुझे भी पता लग जाएगा क्योंकि वीडियो का रिस्पॉन्स अच्छा आएगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इसकी क्विज और पी डी एफ आपको मिल जाएगी एमजेटी ऐप पर, तो एमजेटी ऐप भी आपने अगर नहीं इंस्टॉल किया है उसे इंस्टॉल कर लीजिए। आप लोग दोस्तों एमजेटी ऐप को शेयर करके पा सकते हैं कॉइन्स, और उन कॉइन्स की मदद से हमारे ई बुक्स वगैरह आप लोग फ्री में परचेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बस फिलहाल रखते हैं इतना ही वीडियो में। वीडियो को पूरा एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग की एग्जाम के लिए ऑल the best. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।